Class 8th, exercise 6.3, question number 1. What could be possible ones digit of the square root of each of the following numbers? In numbers का आपको Square Root का वंस डिजिट यानी यूनिट डिजिट क्या आएगी वो आपको बतानी है। जिस तरह से अभी तक हम Square करते हैं, 1 का Square 1, 2 का Square 4, 3 का Square 9, इसी तरह सपोज करो अगर 9 का मुझे Square Root करना है तो 9 का Square Root करोगे तो क्या आएगा, 3। तो उसी तरह से आपको ये सभी नंबर्स के यूनिट डिजिट देख के ये इनका ये बताना है कि इनका जो Square Root होगा उसका यूनिट डिजिट का आंसर क्या होगा, और वो हम कैसे पहचानेंगे, इनका लास्ट डिजिट देख के। ये देखिए, 1 का Square 1, 2 का 4, 3 का 9, 4 का 16, 5 का 25, 6 का 36, 7 का 49, 8 का 64 एंड 9 का 81 एंड 10 का 100। अब हमें क्या करना है, जैसे हमारा फर्स्ट नंबर था 9801, फर्स्ट नंबर हमारा दे रखा है 9801, इसकी लास्ट डिजिट क्या है, 1। अब आप ये देखिए कि यहाँ पे किस किस के एंड में, किस किस के एंड में 1 आ रहा है। तो एक तो हो गया 1 का Square, यानी इसका जब आप Square Root करोगे तो इसकी यूनिट डिजिट, यूनिट डिजिट क्या होगी, या तो 1 होगी और ढूंढिए, ये देखिए एक और 1, मीन्स इसकी यूनिट Square Root करोगे तो इसकी एक और यूनिट डिजिट क्या हो सकती है, 9। मीन्स इस पूरा इसका Square Root हमें करना नहीं है, सिर्फ इसके लास्ट डिजिट को देख के हमें ये बताना है कि जब इसका Square Root होगा तो उसकी वंस प्लेस पे कौन सा नंबर होगा। तो वंस प्लेस पे कौन सा होगा, 1 हो सकता है या फिर 9 हो सकता है। इसी तरह सपोज कीजिए कोई लास्ट नंबर 6 है, तो आप देखिए 6 किस किस में आ रहा है, 4 के Square में और 6 के Square में, यानी उसका Square Root करने पर हमें वंस प्लेस पे कौन सा नंबर मिलेगा, 4 या 6। अब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए फर्स्ट है हमारा 9801, 9801 मैंने आपको करके बताया कि वंस डिजिट पे कौन सा आएगा, 1 आएगा या 9 आएगा। The unit digit of the square root of 9801 could be 1 और 9। सेकेंड है 99856। लास्ट देखिए क्या नंबर है, 6। 6 कहाँ कहाँ पर आ रहा है, देखिए एक तो 4 के Square में आ रहा है और दूसरा 6 के Square में आ रहा है। मीन्स इस नंबर का जब आप Square Root निकालोगे तो उसका जो वंस प्लेस पे जो नंबर आएगा वो क्या आएगा, it may could be 4 और 6।
नेक्स्ट नंबर है हमारा nine nine eight double zero one. Again last में क्या है? वन है। वन है तो कौन सा नंबर आएगा? या तो वन आएगा या फिर नाइन आएगा, क्योंकि इनका लास्ट डिजिट क्या है? One. Nine nine eight double zero one. तो इसका क्या हो जाएगा? वन और नाइन। नेक्स्ट नंबर है हमारा six five seven triple six zero two five. Last number क्या है? फाइव। कहाँ पर फाइव आ रहा है? ये देखिए, यहाँ पर फाइव आ रहा है। मीन्स जब आप इसका Square Root करोगे, जब इस नंबर का Square Root करोगे तो उसका जो आंसर आएगा उसका वन डिजिट पे नंबर कौन सा होगा? फाइव।